आप रोए थे कमरे में?
नहीं, कुछ पता नहीं कौन इनको कमिटमेंट किया, ये कमेटी बना, ये कमेटी बनाएंगे, वो करेंगे, वो करेंगे।
कहा गया कि Narendra Modi को गुजरात से हटाने पर केशुभाई पटेल की भी सहमति थी, सत्य है?
देखिए, केशु भाई का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। केशु भाई का रोल इसमें, रोल इनको प्ले करवाया गया।
Atal Bihari Vajpayee ने आपको फोन किया, भैरव सिंह शेखावत को भिजवाया।
हाँ,
क्या आपको पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व ने यह संदेश दिया था कि Shankarsinh Vaghela की मांगों को माना जाएगा, वो मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं तो उन्हें बना दिया जाएगा, इस तरह कोई बात हुई?
नहीं नहीं नहीं, उस समय मुख्यमंत्री का नाम काशीराम राणा और सुरेश मेहता, इनके पर तय हुआ।
ये तो खजुराहो प्रसंग के बाद हुआ। आप वासन से अहमदाबाद आए, खजुराहो जा रहे थे, Digvijay Singh से सीधे आपने संपर्क किया था। कांग्रेस क्यों आपको मदद कर रही थी? आप तो भाजपा ही थे,
कांग्रेस मदद कर ही नहीं रही थी।
तो खजुराहो क्यों गए थे आप Digvijay Singh की सरकार के समय?
ये भी एक लॉजिक है।
बताइए।
अभी जो हम यहाँ रहे थे मेरे गांव में, वहाँ इन्होंने रात को पुलिस भेजी, पूरा गांव इकट्ठा हो गया और एक पुलिस अधिकारी थे, इन्होंने बोला भी नहीं सॉरी, ये गड़बड़ हो जाएगी, ये करना अच्छा नहीं है। तो रात को यहाँ पुलिस भेजने का जब हमने सुना कि यहाँ रात को कभी भी अटैक करके ये लोग,
आप शारदा में थे तब? शारदा में थे? कहाँ पे थे समुदाय?
वासन में था, कैंप में था मैं, तो वहाँ से फिर हमारे एक हरिभाई चौधरी थे, इनके घर हम ले गए।
वासन में थे जी।
चराड़ा गांव है एक, अमित शाह का बगल वाला, मानसा के बगल में एक गांव पड़ता है चराड़ा।
चराड़ा।
देखिए, इसमें जो हमने सोचा कि अगर एमएलए की सलामती चाहिए आपको तो बीजेपी का स्टेट होगा, वहाँ इनकी सलामती नहीं रहेगी। तो राजस्थान बीजेपी, महाराष्ट्र बीजेपी, मध्य प्रदेश ही अकेला स्टेट था जहाँ कांग्रेस थी। तो हमने सोचा कि कहाँ ले जाया जाए, तब आखिर तय किया कि इनको मध्य प्रदेश लिया जाए। बाय बस लिया जाए तो बाय बस भी तो रास्ते में मालूम पड़ेगा, तो बस को तो भी मार तोड़ फोड़ करके एमएलए को उठा जा सकते हैं, आखिर तो पावर है इनके पास। तो बाय बस की जगह बाय एयर, और एक चार्टर प्लेन हमने हायर किया ईस्ट एंड ईस्ट कंपनी का। और
आपने हायर किया या Digvijay Singh ने भिजवाया?
नहीं, हायर हमने किया, Digvijay Singh ने कुछ नहीं किया। एक गलत, कई बातें गलत है जो मैं ऑन रिकॉर्ड कहना चाहता हूँ। Digvijay Singh जी ने हमको खजुराहो में कोई गड़बड़ न हो इसके लिए, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रात को लैंडिंग के लिए लाइट की व्यवस्था, विदाउट लाइट लैंडिंग नहीं था, वो करना पड़ता है आर्टिफिशियल, उसमें मदद किया, वरना कोई मदद का सवाल नहीं था। मध्य प्रदेश में हमारे एमएलए को मिलने के लिए कुशाभाऊ ठाकरे आए, उमा भारती जी आई, खुलेआम छूट थी, कोई प्राइवेट मामला नहीं था ये।
क्या कहा कुशा भाऊ ने?
आइए वापस, बोला नहीं आएंगे, बापू को मिलो, हमको मिलने का तो सवाल नहीं था किसी का।
बापू कहाँ थे?
मैं अहमदाबाद में था, मैं कभी खजुराहो नहीं, इनके साथ नहीं गया। तो ये जो विमान को पंक्चर हो गया, और ये जो चराड़ा से सब विधायकों को लेकर रात को, वो दिन को जाना था, खजुराहो लाइट लैंडिंग नहीं था इसलिए। अच्छा, मेरे साथ एक पुलिस ऑफिसर थे, इनकी गाड़ी में मैं बैठा, पूरे MLAs को चलो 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 चलो। तो जब हमने गवर्नर के यहाँ जाना है, ऐसा हमने बताया कि गवर्नर को मिलना है। गवर्नर हाउस चला गया तो बोला सर टाइम जल्दी है तो ज़रा चाय चाय पीकर एयरपोर्ट होकर चाय पीकर आते हैं। तो कंटिन्यूसली वो वॉच कर रहे थे कहाँ पहुँचे कहाँ पहुँचे। तो मैंने वो अधिकारी को कहा कि we are on the way, you reply accordingly, we are on the way. कहाँ? We are on the way. कहाँ जाना है? We are on the way. We are on the way करते करते हम एयरपोर्ट पहुँचे और एयरपोर्ट उतर कर सब अपने अपने एयरपोर्ट पे चले गए।
अच्छा, बोल रहे थे कि गवर्नर हाउस जा रहे हैं, चले गए एयरपोर्ट।
हाँ, फिर एयरपोर्ट हमने कहा चाय चाय पीकर फिर निकलते, एयरपोर्ट जरा चाय पी लेते, इनको पता नहीं था। और संजीव भट्ट वहाँ ऑफिसर था, उसने रोकने की काफ़ी कोशिश की। मैंने कहा गड़बड़ मत करो, ये हमारा चार्टर प्लेन है, हम जाएंगे, आइडेंटिफिकेशन हम आपको देंगे, टिकट हम आपको देंगे, नो वे आउट। तो जब प्लेन में बैठे तो पंक्चर निकला, तो हमने कहा जल्दी करो, धक्का मारो, कुछ भी करो, उठाओ यहाँ से <laughs> और नहीं पहुँच जाएंगे। तो ओवरनाइट बदला, व्हील बदला, और फिर तो रात हो गई, तो कहाँ लैंडिंग होगा। तब हमने कहा दिल्ली को कि भाई नाइट लैंडिंग की व्यवस्था करो। तब कौन थे मिनिस्टर पता नहीं, लेकिन इन्होंने नाइट लैंडिंग के लिए जलाया।
किसने मदद की Shankarsinh Vaghela की दिल्ली में कांग्रेस खेमे में?
मैंने खुद कहा नरसिंह राव जी को,
किसको कहा? आपने प्रधानमंत्री को फोन लगाया?
प्रधानमंत्री को मैंने कहा कि मेरे MLAs को, मेरे को खजुराहो लैंड करना है, there is no way out, वहाँ बीजेपी के सब राज्य है, वहाँ सलामती नहीं है, जरा इनको लैंड करिएगा। बाकी होटल बुकिंग हमने करा, पेमेंट हमने किया, इनकी सिक्योरिटी जो भी है वो खुला था, कोई नहीं था,
सीधे चैनल था आपका राव साहब के साथ कि बीच में कोई मध्यस्थता थी?
नहीं कोई नहीं था, कोई नहीं था, कोई कांग्रेस वाला कोई नहीं रहा। Digvijay Singh जी थे वहाँ सलामती के लिए कि कोई गड़बड़ ना हो, लेकिन फिर भी उमा भारती और कुशा बाबू जी आकर मिले। उमा भारती जिंदी है अभी,
उमा भारती जी तो सांसद भी वहीं से थी, खजुराहो से ही,
इनको पूछ सकते हैं कि भाई आप मिले थे नहीं मिले, इनको अलाउ किया हमने। कोई प्राइवेट धंधा था ही नहीं, पब्लिकली था यहाँ।
और आप यहाँ अहमदाबाद में थे।
मैं अहमदाबाद था, मैं कभी खजुराहो नहीं गया, बाद में गया देखने के लिए, लेकिन पहले नहीं गया मैं।
सरकारी गेस्ट हाउस, कमरा नंबर 1170, कमरे के भीतर Shankarsinh Vaghela और Atal Bihari Vajpayee.
कहाँ कहाँ?
क्या बात हुई थी अहमदाबाद में?
नहीं नहीं, ये एक गलत इंफॉर्मेशन आपके पास।
सही बता दीजिए।
गुजरात का एक VVIP guest house है, अभी का सर्किट हाउस जो गांधीनगर में है ना, उसके सामने एक बंगलो है जो VVIP guest house का है। उसके ऊपर के कमरे में अटल जी थे। भैरव सिंह जी आकर जो टिप टॉप करके मेरे को ले गए, तो मैं वाजपेयी को मिला, मैंने बोला ये मामला है, बोला क्या बात है, कोई बात नहीं, ये सब सॉल्व हो जाएगा। इसके बाद कोई कमेटी बनाना, ये बनाना, वो बनाना, फिर कुछ नहीं हुआ।
आप रोए थे कमरे में?
नहीं कुछ पता नहीं कौन इनको कमिटमेंट किया, ये कमेटी बना, ये कमेटी बनाएंगे, वो करेंगे, वो करेंगे, क्या किया पता नहीं। उसके बाद काशीराम और सुरेश भाई का जो सिलेक्शन हुआ,
Shankarsinh Vaghela ने 3 शर्तें रखी।
हाँ
केशुभाई पटेल को मुख्यमंत्री के पद से हटाइए, Narendra Modi को गुजरात से हटाइए और मंत्रिमंडल में मेरे लोगों को शामिल करिए।
हाँ बिल्कुल।
कहा गया कि Narendra Modi को गुजरात से हटाने पर केशुभाई पटेल की भी सहमति थी, सत्य है?
देखिए, केशु भाई का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। केशु भाई का रोल इसमें, रोल इनको प्ले करवाया गया।
आप सीएम उनको हटाना चाह रहे थे, बगावत उनके खिलाफ थी।
नहीं नहीं नहीं, इनकी बगावत नहीं थी, इनकी सिस्टम की, इनके देने वाले लोग थे, इनके सामने बगावत थी, इनको बगावत वाले है ही नहीं वो।
शर्त तो आपने सबसे पहले यही रखी कि केशुभाई को हटाओ।
केशु भाई को हटाओ नहीं, ये मुख्यमंत्री नहीं चलेंगे जो दूसरों के कब्जे में है अभी, जिनका अपना दिमाग नहीं है ठीक, अपना दिमाग का उपयोग नहीं करेंगे, दूसरों के दिमाग से चलेगी, कैसे पार्टी चलेगी?
हाँ, तो वही ना।